बता दें कि Bihar और Uttar Pradesh में उपचुनाव हुए, जिसमें से इमामगंज में AIMIM ने 7,493 वोट पाए और दूसरी जगह बेलागंज Bihar में 3,533 वोट पाकर दूसरे और तीसरे स्थान पर रहे हैं। वहीं यूपी का बता दें आपको, यूपी के मीरापुर में मोहम्मद अरशद ने 18,867 वोट पाए थे और चौथे स्थान पर रहे। कुंदरकी के अंदर 4,964 वोट पाकर मोहम्मद वारिस चौथे स्थान पर रहे। गाजियाबाद के अंदर रवि कुमार चौथे स्थान पर रहे 6,536 वोट पाकर। ये चार जगह थी जहां पर AIMIM ने चुनाव लड़ा। Uttar Pradesh में तीन जगह पर, माफ कीजिएगा, Uttar Pradesh में तीन जगह पर और Bihar में दो जगह पर, जहां पर तीसरे स्थान पर एक जगह, तीसरे स्थान पर एक जगह, चौथे स्थान पर, और Uttar Pradesh में तीनों सीट पर चौथे स्थान पर रही है। वहीं अब बात कर लेते हैं Maharashtra चुनाव में क्या परिणाम चल रहे हैं। 20वां राउंड चल रहा है, जिसमें से इम्तियाज जलील 2228 वोटों से आगे चल रहे हैं। यहाँ पर इनको दुआ की जरूरत है। आगे बात कर लेते हैं धुलिया सिटी में दूसरे स्थान पर चल रहे हैं, लेकिन अंदर की खबर आ रही है कि फारूक शाह साहब 20वें राउंड में 22वें नंबर पर शायद हैं। वही आगे बात कर लेते हैं मुफ्ती इस्माइल कासमी साहब मालेगांव से जीत चुके हैं। हम बात कर लेते हैं सोलापुर के अंदर, सोलापुर सिटी सेंटर में अभी भी दूसरे स्थान पर फारूक शाब्दी साहब बने हुए हैं। यहाँ पर अभी सिर्फ 10 ही राउंड हुआ है, 22 राउंड है, 12 राउंड बचे हुए हैं। वही अब बात कर लेते हैं मानखुर्द शिवाजी नगर में अतीक सर हार चुके हैं 1275 वोटों से। अबू आसिम आजमी 50,780 वोटों से जीत चुके हैं। वही औरंगाबाद सेंट्रल की बात करें तो नासिर सिद्दीकी साहब आगे चल रहे हैं, 60,287 वोट पाकर 3,965 वोटों से आगे चल रहे हैं। वहीं हम भिवंडी वेस्ट की बात करें तो पांचवें स्थान पर शुरू से रहने वाले वारिस पठान 15,700 वोट पाकर हार चुके हैं। वहीं हम बात कर लें भिवंडी ईस्ट से, जहां पर AIMIM ने समर्थन दिया था रईस कासिम शेख को, रईस कासिम शेख करीब 70,000 वोटों से जीत चुके हैं। वहीं बाइकल्ला की बात किया जाए तो फैयाज अहमद 5005 वोट पाकर तीसरे स्थान पर रहे। शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे की पार्टी यहां से जीत चुकी है। और आगे बात कर लें नांदेड़ साउथ की, तो सैयद मुईन 12,000 पाकर अभी यहां पर सिर्फ 11 राउंड हुआ है। और अहम जहां पर तीसरे स्थान पर मजलिस बनी हुई है, यहां पर 26,000 वोट पाकर तीसरे स्थान पर AIMIM 26 round है और 17 राउंड हुए हैं। देखते हैं क्या होता है। बने रहें इसी तरह हमारे साथ अगली अपडेट के लिए। धन्यवाद।